तो दोस्तों, सबसे पहले एक पीला पेपर लेंगे और फिर उसके ऊपर एक डंडी को रखकर उसे फोल्ड कर देंगे, फिर उसे एक फेविक्विक से चिपका दिया जाता है और फिर ऐसे बहुत सारे सुंदर सुंदर पेपर के रोल बना लेंगे। फिर फेविक्विक से एक के बाद एक को बारी बारी से चिपका दिया जाता है, जैसा कि वीडियो में दिखाई दे रहा है। उसके बाद उसे व्हाइट पेपर पर रखकर कुछ इस तरह पेपर की पतली पट्टी को फोल्ड करके कुछ इस तरह की डिजाइन बनाई जाती है और फिर एक कार्डबोर्ड का गोल घेरा लेंगे और उस पर फेविक्विक डालकर रोल पर रखकर गोल गोल चिपका दिया जाता है। उसके बाद बचे हुए हिस्से को बड़ी सावधानी से अच्छी तरह चिपका देंगे। फिर दूसरे कलर का पेपर लेंगे और गुलदस्ते के निचले हिस्से पर गोल पट्टी की तरह चिपका दिया जाता है और फिर बनाई गई डिजाइन को गुलदस्ते पर कुछ इस तरह लगा दिया जाता है, जिससे कि एक फूल की डिजाइन बन जाती है। हम इसे बनाते हैं तब तक जो भी भगवान राम को मानता है वो कमेंट में राम के छोटे भाई का नाम बताएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब करेगा। तो फिर अंत में तैयार है आपके सामने पेपर से बना गुलदस्ता, जिसमें आप पेन, पेंसिल, कैंची, बरस, मार्कर आदि बहुत सारे जरूरी सामान को रख सकते हैं। ये गुलदस्ता स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगा।